ICAI का latest announcement CA foundation December 22 student के लिए। रिक्वेस्ट करेंगे ये वीडियो को सारे स्टूडेंट देख ले जो लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर चुके हैं या जो लोग एग्जाम फॉर्म फिल करने वाले हैं। ये अनाउंसमेंट है refund policy, exam form fee refund policy के रिगार्डिंग। सबसे पहले डाउट स्टूडेंट के मन में आता है, कुछ लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर दिए हैं, एग्जाम में अपीयर नहीं करना चाहते, क्या उनका फी रिफंड हो जाएगा? बिल्कुल भी रिफंड नहीं होगा। तो क्या वो स्टूडेंट अगर एग्जाम नहीं देते तो क्या होगा? उनका अटेम्प्ट काउंट होगा और वो एग्जाम में एबसेंट माने जाएंगे। तो उनको मई 23 में एग्जाम देने के लिए ओनली एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा, दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना होगा। कुछ ऐसे कंडीशन है जिस कंडीशन पे ICAI आपका एग्जाम फी रिफंड कर देता है। अगर आपको पेमेंट करने में कोई प्रॉब्लम हो रहा हो या आपका पेमेंट मल्टीपल टाइम हो गया हो तो ICAI आपका फी को रिफंड कर देगा। प्लीज़ ध्यान से कुछ बातें कुछ सुन लेना। अगर आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हो और आपका पेमेंट डेबिट हो जा रहा है बट आपका एप्लीकेशन सबमिट नहीं हो रहा है, तो ऐसा करने पे मल्टीपल टाइम अगर आपका पैसा डेबिट हो गया है फिर भी अगर आपका एग्जाम फॉर्म सबमिट नहीं हुआ है तो आपको एग्जाम फॉर्म को सबमिट करने के लिए दोबारा से पेमेंट करना होगा। बट जितना भी मल्टी टाइम पेमेंट हुआ होगा उस पैसा को ICAI 21 दिन के अंदर में रिफंड कर देगा। क्या इसके लिए स्टूडेंट को कुछ करना होगा? मेरे हिसाब से कुछ नहीं करना होगा, ऑटोमेटिक रिफंड हो जाएगा। बट मैं कुछ सजेशन देता हूँ, वो बात मान लेना। जैसे ही आपका पैसा को डेबिट होता और आपका एग्जाम फॉर्म एप्लीकेशन सबमिट नहीं होता तो 24 आवर्स के बाद आप बैंक में कंप्लेन कर दोगे कस्टमर केयर नंबर पे। आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर रहे थे बट ऑनलाइन ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हुआ नहीं और पेमेंट कट गया, तो बैंक भी कंप्लेन ले लेगा। बाकी आपको कुछ भी नहीं करना, 21 दिन वेट करना, इसके अंदर में आपका पेमेंट रिफंड हो जाएगा। और हाँ, अगर 21 दिन के अंदर में पेमेंट रिफंड नहीं हुआ तो आपको मेल करना है। मेल आईडी आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, इस मेल आईडी पे आपको मेल कर देना है। और जो लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे हैं, पेमेंट भी डेबिट नहीं हो रहा लेकिन एग्जाम फॉर्म एप्लीकेशन सबमिट नहीं हो पा रहा, तो वो चाहे तो अपना ब्राउजर या डिवाइस चेंज करके देखे और दूसरा पेमेंट मोड चेंज करके भी देखे। आप लोग ट्राई करो, पेमेंट जरूर हो जाएगा सक्सेसफुल। कोशिश ये करना है कि मोजिला से ट्राई कर लेना और पेमेंट मोड में पेटीएम मोड से करके देखना, पेमेंट हो जाएगा सक्सेसफुल। फिर भी नहीं होता है तो 24 घंटे बाद ट्राई कर लेना। अभी एग्जाम फॉर्म फिलिंग का डेट बचा हुआ है, लास्ट डेट है 4 अक्टूबर 2022 विदाउट लेट फाइन, और विथ लेट फाइन आप लोग 9 अक्टूबर 2022 तक आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो। क्वेश्चन आ सकता है कि महान स्टूडेंट के तरफ से क्या इस बार डिक्लेरेशन फॉर्म भी फिल करना? बिल्कुल भी नहीं डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना, मैंने अपडेट कर दिया था। ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक और क्वेश्चन आ सकता है ssp portal पे कैसे लॉगिन करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर कोई स्टूडेंट ssp portal पे लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट ना करे, अपना टाइम बर्बाद ना करे, उस वीडियो को देखे। उस वीडियो में जितना हो सके मेरे पास इंफॉर्मेशन था मैंने शेयर कर दिया है। उस वीडियो को देखने के बाद भी अगर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो ssp portal वाले को आपको कॉन्टैक्ट करना है, कॉन्टैक्ट डिटेल भी उसी वीडियो में है। और जिन लोगों का एग्जाम फॉर्म सक्सेसफुल हो गया, जिनका नहीं हुआ है तो प्लीज जल्द से जल्द आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर लो और मन लगा के पढ़ाई करो, एग्जाम बहुत ही नियर है। और लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीए रिलेटेड आपको सबसे पहले अपडेट मिल सके।
अकेडमी पे अनलॉक 20 फिर से स्टार्ट हो चुका है। ये 20% ऑफर कुछ लिमिटेड समय के लिए रहेगा। तो अगर आप फाउंडेशन का सब्सक्रिप्शन लेना चाहो, इंटरमीडिएट या सीए फाइनल का, इस बीच में सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। आपको कोड यूज करना है chartered studies 10 coupon code. Unacademy पे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो सबसे पहले प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। इसके बाद आप जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। सब्सक्रिप्शन का direct link CA foundation, intermediate और फाइनल का मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, उस लिंक पे क्लिक करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड व्यूज मिलेगा। आप यहाँ पे क्लासेस देख सकते हो लाइव भी और साथ में रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलेगा और वहाँ पे अनलिमिटेड एक्सेस। तो आप लोगों को देर नहीं करना है। अगर आप लोग अनअकैडमी से सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो लिमिटेड समय है, 20% का ऑफर मिल रहा है। तो आप लोग चाहो तो क्लास परचेज कर सकते हो। डिटेल के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लें।